दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपका भी पोस्ट ऑफिस में सुकन्या समृद्धि में अकाउंट है तो आप उस अकाउंट का जो है बैलेंस किस तरह से चेक कर सकते हो, यानी अकाउंट में आपके अभी तक कितना रुपया जो है जमा हो गया है उसका बैलेंस जो है आसानी से आप अपने मोबाइल फ़ोन के द्वारा जो है घर बैठे ही किस तरह से चेक कर सकते हो। तो इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर बताऊँगा, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देख के आप भी अपने सुकन्या समृद्धि अकाउंट का जो है Account Balance चेक करें। पोस्ट ऑफिस के सुकन्या समृद्धि या पोस्ट ऑफिस की किसी भी सेविंग स्कीम का Account Balance चेक करने के लिए आपके पास चाहे फ़ोन हो या फिर लैपटॉप हो, इसमें जो भी ब्राउज़र आप यूज कर रहे हो ब्राउज़र के सर्च बॉक्स को ओपन कर लेना है और सर्च बॉक्स में हमारे को टाइप कर लेना है पोस्ट ऑफिस, यानी सर्च बॉक्स में पोस्ट ऑफिस टाइप करके इसको सर्च कर लेना है। जैसे ही आप इसको सर्च करोगे इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इसमें सबसे पहले आप देख सकते हो एक लिंक दिया हुआ है government of India department of post, जहां पर मैंने एरो मार्क किया है, इसी पहले वाले लिंक के ऊपर हम क्लिक कर देना है। तो जैसे ही पहले वाले लिंक के ऊपर क्लिक करेंगे नेक्स्ट पेज हमारे सामने खुल के इस तरह से शो हो जाएगा। तो इसमें एक मेन्यू का ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें कई ऑप्शन दिए हुए हैं। तो आपको और भी किसी ऑप्शन के रिगार्डिंग काम है तो आप उस पर जो है क्लिक करके और उसको ओपन करके चेक कर सकते हो। परंतु अभी हमारे को अकाउंट का बैलेंस चेक करना है, तो अकाउंट बैलेंस के लिए इसमें जो एक ऑप्शन दिया हुआ है बैंकिंग एंड रेमिटेंस, जहां पर मैंने एरो मार्क किया है, इसके ऊपर हमारे को क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही फिर मेरे सामने कई सारे ऑप्शन जो है खुल के शो हो जाएंगे। तो इसमें एक ऑप्शन है ई पासबुक, यानी ई पासबुक के द्वारा हम जो है अकाउंट बैलेंस आसानी से चेक कर सकते हैं। तो ई पासबुक के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं ई पासबुक के ऊपर क्लिक करूंगा, क्लिक करते ही जो है एक मेरे को नेक्स्ट विंडो में यानी एक नेक्स्ट वेबसाइट जो है मेरे सामने खुल के शो हो जाएगी। तो इस तरह से नेक्स्ट वेबसाइट का पेज आ गया। इसमें आप देख सकते हो कि एक ऑप्शन दिया हुआ है click here फिर click here for POSB सेवा ई पासबुक। तो हमारे को जो है ई पासबुक वाले इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही मैं इस पा-, पासबुक के ऊपर क्लिक करूंगा इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इस इंटरफेस को ओके कर देना है। तो जैसे ही मैं इसको ओके करूंगा पेज लोडिंग होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, थोड़ा सा इंतजार करना है और नेक्स्ट पेज खुल के इस तरह से शो कर देगा। तो इसमें इंटर मोबाइल नंबर और इंटर कैप्चा, यानी इसमें आपको अपना मोबाइल नंबर जिसके ऊपर ओटीपी आए तो वो फिलअप कर देना है और इंटर कैप्चा यानी जो कैप्चा दिया हुआ है कैप्चा फिलअप कर देना है। तो इसमें दो चीज़ फिलअप कर देनी है। तो मैं मेरा जो मोबाइल नंबर है वो इसमें इंटर कर देता हूँ और जो कैप्चा वाला बॉक्स है इसमें जो है कैप्चा इंटर कर देता हूँ। तो इसमें कई की बार आप जो है सही कैप्चा इंटर करोगे तब भी जो है इनवैलिड कैप्चा शो कर देगा। तो आपको क्या करना है कि कैप्चा को रिफ्रेश करना है और फिर जो है न्यू कैप्चा आपके सामने शो करे उसको आपको डालते रहना है। यानी जैसे ही इसमें इनवैलिड कैप्चा शो करे आपको जो है बैक नहीं होना है, क्योंकि कई की बार सही कैप्चा, देखो मैंने सही कैप्चा इसमें डाला परंतु फिर भी captcha validation fail try again later, यानी इसमें इस तरह से जो है नेटवर्क इश्यू के कारण कई कई बार शो कर देगा, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, यहाँ से बैक नहीं होता है। आपका जो कैप्चा के सामने रिफ्रेश का बटन है उस टैब के ऊपर आपको क्लिक करोगे तो आपके सामने एक न्यू कैप्चा जो है जनरेट हो जाएगा और वो न्यू कैप्चा आप इस कैप्चा वाले बॉक्स में यहाँ पर एंटर करें और इसको लॉगिन करें। तो देखो दू-, दूसरी बार जो है मेरा कैप्चा ले लिया है। अभी मेरा जो रजिस्टर्ड मो-, मोबाइल नंबर जो मैंने ऊपर डाला था उसके ऊपर एक ओटीपी आ जाएगी, तो वो ओटीपी मेरी सिक्स डिजिट की होगी। तो यहाँ पर जो सिक्स डिजिट के बॉक्स बने हुए हैं, इस बॉक्सों में जो सिक्स डिजिट की ओटीपी रिसीव हुई है वो सही करेक्ट ओटीपी वहाँ पर देख के और इसमें एंटर कर देना है। यानी दोस्तों बहुत ही इजी तरीका जो है पोस्ट ऑफिस का है। इसके द्वारा हम जो है अपने अकाउंट का बैलेंस, मिनी स्टेटमेंट सब कुछ जो है आसानी से चेक करके कंफर्म कर सकते हैं। अभी आपको ओटीपी डालने के बाद सबमिट कर देना है। जैसे मैं सबमिट करूंगा इस तरह का पेज आ जाएगा, welcome to post office service POSB सेवा, POSB e passbook click here. यानी यहाँ तक तो बहुत ही आसानी से जो है ये ओपन हो जाएगा, परंतु इसके आगे जो क्लिक here का ऑप्शन है इसके ऊपर हमारे को क्लिक करना है। तो कई कई बार तो क्या होगा कि मैं एक बार ही इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो मेरा जो है क्लिक here के ऑप्शन पर जो है नेक्स्ट पेज मेरे सामने खुल के शो हो जाएगा। कई बार दो बार, तीन बार या चार बार प्रैक्टिस करने के बाद भी जो है ओपन नहीं होता है, तो आपको इसमें जो है क्लिक here पर जो है क्लिक करते रहना है। तो जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करते इस तरह का जो है पेज मेरे सामने नेक्स्ट पेज खुल के शो हो जाएगा। अभी इसमें मेरे को कुछ डिटेल जो है फिलअप कर देनी है, जैसे account number, registered mobile number और इंटर कैप्चा, मेरे को तीन चीज़ इसमें फिलअप कर देनी है। तो पोस्ट ऑफिस की जिस भी सेविंग स्कीम का आपको चेक करना है, चाहे पोस्ट ऑफिस की कोई भी सेविंग स्कीम क्यों न हो, उसका अकाउंट नंबर आपको अकाउंट नंबर वाले बॉक्स में फिलअप कर देना है। रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में आपको र-, रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो उसके साथ में आपका लिंक मो-, मोबाइल नंबर है वही यहाँ पर एंटर करें, और जो कैप्चा वाला है वहाँ पर आपको जो है कैप्चा डाल के और इसको जो है पेज को आपको कंटिन्यू कर देना है। तो मैं पूरी की पूरी डिटेल जो है इसमें फिलअप कर लेता हूँ और जो कैप्चा डाल के और इसको जो है कंटिन्यू कर देता हूँ। यानी आप बहुत ही आसानी से घर बैठे पता कर सकते हो कि इस अकाउंट में मेरा जो है कितना रुपया अभी तक जमा हुआ है। तो आप जो है ये डाल देना है और ये डालने के बाद इसमें भी कई बार कैप्चा इनवैलिड शो करता है, तो आपको दोबारा प्रैक्टिस करनी है और इसको आपको जो है कंटिन्यू कर देना है। तो जैसे ही मैं इसको जो है कंटिन्यू वाले टैब के ऊपर क्लिक करूँगा, क्लिक करते ही फिर मेरे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के ऊपर एक जो है ओटीपी आएगी। वो ओटीपी आपको इनको जो है ओटीपी वाले बॉक्स है, सिक्स डिजिट की ओटीपी आएगी और छः ही यहाँ पर बॉक्स बने हुए हैं, तो आपको जो है वहाँ से करेक्ट ओटीपी इसमें डाल के और नीचे वेरीफाई का जो ऑप्शन है इसको वेरीफाई कर देना है। अगर ओटीपी किसी कारणवश नहीं आती है तो नीचे जो रिसेंड ओटीपी का ऑप्शन बना हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक करके आप ओटीपी जो है दोबारा भी मंगवा सकते हो। तो ओटीपी नहीं आती है तो रिसेंड ओटीपी का जो ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करके दोबारा ओटीपी भी प्राप्त कर सकते हो। तो जैसे ही मैंने ये किया इस तरह से आ गया। तो मेरा ये जो है सुकन्या समृद्धि का था तो यहाँ पर मेरे को स्कीम कोड में पूरा का पूरा शो कर देगा। अगर आपका किसी और का होगा तो वो शो कर देगा। अभी इसमें ऑप्शन आ गए बैलेंस इंक्वायरी। अगर आपको बैलेंस इंक्वायरी का पता करना है तो फर्स्ट वाले टैब पर, मिनी स्टेटमेंट आपको चेक करना है अपने अकाउंट का तो मिनी स्टेटमेंट वाले टैब पर, और उस आपका जो भी अकाउंट है उसकी जो है डिटेल आपको चेक करनी है तो डिटेल स्कीम के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो सबसे पहले जो टैब दिया हुआ है बैलेंस इंक्वायरी का, मैं बैलेंस इंक्वायरी वाले टैब के ऊपर जैसे ही क्लिक करूँगा, क्लिक करते ही जो है बैलेंस इंक्वायरी सक्सेसफुल अमाउंट में आपका जितना अमाउंट इसमें डिपॉजिट है वो शो कर देगा, और अकाउंट आईडी यानी आपके जो सुकन्या समृद्धि अकाउंट की जो कस्टमर आईडी है वो आपको शो कर देगा। तो इस तरह से आप आसानी से जो है इसका बैलेंस चेक कर सकते हो। मिनी स्टेटमेंट भी चेक करना है तो गो बैक के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और जो मिनी स्टेटमेंट वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो जैसे आप मिनी स्टेटमेंट इस तरह का, तो लास्ट के जो है टेन इसमें ट्रांजैक्शन हुए हैं आपके अकाउंट में वो यहाँ पर शो कर देगा। तो इसमें आप डाउनलोड भी कर सकते हो, डाउनलोड का ऑप्शन दिया हुआ है, account ID, transaction date, amount, transaction type और डिस्क्रिप्शन। तो इस तरह से आप जो है अपने अकाउंट का जो है मिनी स्टेटमेंट भी चेक कर सकते हो। इसके बाद में पेज को जो है बैक होना है और जो डिटेल स्टेटमेंट का ऑप्शन है इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके अकाउंट से रिलेटेड जो स्टेटमेंट है, जैसे आपके अकाउंट का अकाउंट नंबर है, उस पर जो है मोबाइल नंबर है, नॉमिनेशन है, इसके बाद में उसकी कस्टमर आईडी है, तो आपका वो आपका जो है इसमें पूरा का पूरा जो है शो कर देगा। तो आप देख सकते हो अकाउंट डिटेल में अकाउंट नंबर हो गया, अकाउंट टाइप हो गया, स्कीम कोड हो गया, scheme description, IFSC code, registered mobile number, nomination और कस्टमर आईडी। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है घर बैठे ही अपने मोबाइल के द्वारा पोस्ट ऑफिस का, ये तो मैंने एक एग्जाम्पल दिया है, आप पोस्ट ऑफिस की किसी भी सेविंग स्कीम का जो है अकाउंट बैलेंस, मिनी स्टेटमेंट और डिटेल स्टेटमेंट जो है आसानी से चेक कर सकते हो। फिर भी आपको किसी भी प्रकार की कोई क्यूरी हो, नहीं समझ में आ रहा हो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मेरे से जितना हो सकेगा पूरी हेल्प करूँगा। धन्यवाद, थैंक यू.